अशितोमा शद्गमाया MPGK के अंतरगत हमारी डिस्टिक संख्ला के अंतरगत आज हम देखते हैं अशोक नगर अशोक नगर की बात करें तो ये ग्वालियर संभाग के अंतरग आता है अशोक नगर की बात करें तो अशोक नगर गुना ते अलग करके बनाया गया है यानि पहले ये गुना रिष्टिक था जिसके बाद इसको अशोक नगर एक अलग जिला बनाया गया इसके सिमा औरती जिले की बात करें तो इसके अंतरगत सीवपूरी है इधर गुना है और संभागी शेत्र की बात करें तो गौलिर संभाग के अंत्रगत ये आता है चलिए इसका हम पूरा मेप देखते हैं तो ये अशोक नगर है जिसमें जिसका अकुछ चेत्र ये सीवपुरी से लगा हुआ है इसके बाद ये इदर सिमावर्ति जिला है तकदेश का इदर इसका च इस प्रकार से इसके सीमावर्ति जिले की बात करें तो सीवपुरी गुना विदीशा और सागर ये हो गए है और सीमावर्ति जिला भी है तो उत्तरपदेश की सीमा इदर इस चेत्र में लगती है इसकी चंदेरी तेसी लाता है जो उत्तरपदेश है साथी साथ मुंगाली भी उत्रप्रदेश की सीमा से लगता है तो ये चेत्र जो है कि इसका निदो तेफस्एले इसकी उत्रप्रदेश का सीमा और॥ी चेत्र है येदि हम बात करें असोग नगर की तो चंदरी की पाहडी और जिलो से घिरा हुआ है असोग नगर और ग्वाली संभाग के अंत्रगत ये जिला आता है असोग नगर सिंधी और बैतवानदी के बीज मेत्रप्रदेश के उत्रिभाग में इस्तित है और वर्तमान जो जिला है इसका जो आस्तित आया है ये 15 अगस्त 2003 को गुना जिले से प्रतक करके बनाया गया नया जिला बनाई है 2003 में असोग नगर जो जिला है इसका जो चेतर है महाबारत काल में शिशुपाल के चेंदी राज्ये का भाग था इसलिए चेंदी नगरी या चंदेरी भी इसको कह जाता है या चंद्रगिरी नाम भी इसका प्रशिद्ध है साथिसाथ जन्पत काल में जो चेंदी जन्पत था ये मध्यलूगी काल में चंदरी राज्ये का एक भाग था और इसे चंदरी के नाम से जाना जाता था माना जाता है कि मोरीर सम्राठ जो असोग था वो उजेन को जीत करके यहां कुछ समय के लिए रुका था ये दो दिन के बारे में कहा जाता है इसका और इसलिए इसका नाम बाद में असोगनगर पड़ा अशोक के नाम पर नहीं तो ये चंदेरी के नाम से चेंदी राज्जी के का भाग था इसलिए इसको चंदेरी के नाम से जाना जाता था बाद में इसका नाम परिवर्थित हो करके अशोक नगर हो गया प्रतिहार वर्स के राजय किर्तिपाल ने दस्वी और ग्यारी सताब्दी में चंदरी नगर की स्थापना की तथा अपनी राजधने भी इसको बनाया था अशोक नगर देश भर में अपने अनाजमंडी और सर्वति के लिए भी ये प्रशित है तो ये विक्वेशन पूश आए सकता है अशोक नगर की बात करें तो अशोक नगर जिले में सियो संप्राइद का चंदर मर्ड भी इस्ति थे और अपने एतियासिक महत्तु के लिए भी ये जाना जाता है पहिचाना जाता है माना जाता है कि चंदेरी के किले में बने जोहर कुण में बाबर के आकरमन के समय आठ सो राजपुतरानियों ने प्रजुलित अगने कुण में जलक भस्म किया था या जोहर किया था तो यहां का जोहर कुण भी यहां पर प्रिश्टा है अगला हम इसके छेत्रिय प्रिश्ची की बात करें तो छेत्र पलिस का 4644 वर्ग किलो मीटर है जन सेंग की बात करें तो आट लाग पैतालिस जार कतर यहां की जन सेंग क्या है लिंगानुपात की बात करें तो 904 यहां का लिंगानुपात है प्रति पुरुस की संग्या में सक्षर्था प्रतिसत की बात करें तो 66.4 प्रतिसत यहां का सक्षर्था दर है सक्षर्था पुरुस की बात करें तो 78.1 यहां का सक्षर्था पुरुस है महिला सक्षरता की बात करें तो 53.4 महिला सक्षरता है नगरी निकाही की बात करें तो 18.2 यानि 18.2 नगरी निकाही नगरी चेत्र फलकम है यहांका ग्रामिन चेत्र यहां पर जाला बसावा है और वो है 81.8 यहां का ग्रामिन चेत्र है प्रमुक्त तेसिलों की बात करें तो खुद अशोक नगर यह चेत्र हम यह भी देख लेते मेप में यह अशोक नगर का सह है अशोक नगर तेशिल इशागड यह इशागड़ मंगालिया मंगोलिया है चंदेरी सरडोन नई सराइस में चिपगिया है उपर तो यह प्रमुक्त यहां की तेसिले हैं तेसिलों के बाद हम विकास खन के दिवाद करें विकास खन थोड़ा सा चिपगिया है इसमें हम निकाल लेते हैं इसको विकास खन में अशोक नगर इशागर मुंगावली चंदेरी यह यहां के विकास खन है धार में किस तल की बात करें तो कदवाया मंदीर यहां का प्रशिद्ध है करीला माता मंदीर प्रशिद्ध है बिजैशन मंदीर यहां का प्रशिद्ध मंदीर है और जेन मंदीर यहां के प्रशिद्ध मंदीर है मुक्य आकर्सन की बात करें तो चंदरी का किला इशागर और कद्वाया मुक्य आकर्सन के अंदर के अंतरगत आते हैं चंदरी का किला पूछा आता है कि कहा इस दिते तो यह अशोक नगर में है कद्वाया यदि हम कद्वाय की बात करें तो जिले का एक छोटा सा गाउं है कद्वाया जहां पर प्राचीन सीव मंदीर गड़ी यहां पर है और विजासन माता का मंदीर तथा चंदेल मट के लिए यह जाना जाता है अपने आप में इसके बाद इशागड की बात करें तो असोक नगर जिले की यह तेशिल मुख्याला इशागड है और अपने एत्यासिक महत उत्था कद्वाया गाउं में अनेक मंदिरों के लिए यह जाना जाता है तो यह तेशिल चेत्र के अंतरा आता है कि इसके बाद अब बात कर चंदेरी वो चंदेरी अपने साडी उद्योक तो तक इले के लिए जाना जाता है चंदरी का किला और चंदेरी की साड़ियां भी ज्ले warning में प्रशिद्ध है और कहा जाता है कि चांदी के तारों की यहां पर पनावटी या मड़ी जड़ी जाती है इसलिए प्रशिद्ध है बेटवन अदी के किनारी इस्थित ये चंदरी किला किले का जो निर्मान है वो प्रतिहा नरेश किर्थिपाल ने 11 सदी में करवा था इसकी ब जाना जाता है क्योंकि यहां पर जहर किया था रच पूड़ान यहां करेश कटाव वात करें तो असोगनगर में करेला माता मंदिर लोगुष मंदिर के साथ-जिए के माता शीथा का मंदिर रही साथ राई के रूप में राई का जो विसेश प्रादुर्भाव रिता है बुकेना के अशोक नगर से मिलता है तो ये अशोक नगर के मुख्य घटक थे हमारे और ये आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं हम पुनहां अपके लिए एक नई वीडियो लोड करेंगे और उसके अंत्रकत हम देखेंगे दतिया जिला दतिया भी अपने आप में काफी वर्चस हमें हैं तो कहीं तरीके से कुछ क्वेस्टिन्स यहां पर पूछे आते हैं छेत्रफल के साथी साथ यहां के मत मत करसनिस्तल के तो वो सब हम अकले वीडियो में आपके लिए यहां पर प्रस्तूत करेंगे या अप्लोड करेंगे धनिवाद